हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो गाइस मैं भी अच्छी हूँ, मस्त हूँ। गाइस आप सभी को मेरे न्यू ब्लॉग में स्वागत है। और गाइस जी जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए गाइस लेट नहीं करते हैं, आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। गाइस मैं आज पनीर मसाला बना रही हूँ, तो मैंने सोचा कि ये रेसिपी मैं अपने यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करूँ। तो गाइस देखिए मैंने पनीर मसाला बनाने के लिए 200 ग्राम का पनीर ले लिया है। ये पनीर मार्केट से लाया हुआ है, घर का पनीर नहीं है। आप लोग घर का भी पनीर ले सकते हैं या फिर मार्केट का भी ले सकते हैं। देखिए मैंने इसको छोटे-छोटे आकारों में काट लिया है। ये आप, आप अपने हिसाब से काट सकते हैं, छोटा बड़ा मीडियम आप लोग को जैसा काटना है आप लोग काट सकते हैं। मैंने तो छोटे-छोटे आकारों में काटे हैं, देख लीजिए कितना छोटा-छोटा मैंने काटा है। और मसाला के लिए मैंने सारा सामान एक जगह इकट्ठा कर ली है। प्याज है, लहसुन है, अदरक है, जीरा है, काली मिर्च है, प्या और दो गाइस आप लोग टमाटर भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ टमाटर नहीं लिया है। मैं सारी चीज़ों का पेस्ट तैयार करूँगी। देखिए ये पनीर पनीर में पानी डाल रही हूँ। इसको मैं थोड़ा सा गर्म कर लूँगी, बॉयल कर लूँगी। और देख ली मैंने इसमें बॉयल करने के लिए दे दिया है पनीर को, हल्का सा नमक डाल दे रही हूँ। जब तक पनीर यहाँ गर्म हो जाएगा, थोड़ा बॉयल होगा, तब तक मैं इधर का सारा मसाला रेडी कर लूँगी। देखिए मैंने मसाला सारा रेडी कर लिया है। प्याज का मैंने अलग से पेस्ट बनाया है और मसाला का अलग से बनाया है। पनीर बनाने के लिए मैंने, पनीर की रेसिपी बनाने के लिए मैंने सारा सामग्री एक जगह इकट्ठा कर ली है। फिर मैं अब गैस ऑन कर रही हूँ और कढ़ाई गर्म होने के लिए दे दे रही हूँ। कढ़ाई गर्म हो रही है, तब तक देख कढ़ाई गर्म हो रही है। अदर कढ़ाई गर्म हो चुकी है मेरा। अब मैं उसमें तेल डालूँगी। देखिए मैंने तेल डाल दिए हैं। आप अपने मतलब कि हिसाब से तेल डाल लीजिएगा। किसी को ज़्यादा तेल खाना पसंद होता है, किसी को कम, तो आप लोग अपने हिसाब से डाल लीजिएगा। मेरा तेल गर्म हो चुका है। अब मैंने इसमें थोड़ा सा जीरा और एक लाल मिर्च डाल दी। देखिए मेरा तेल भी एकदम बिल्कुल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें जो पेस्ट बनाया था प्याज का उसको डाल दे रही हूँ। प्याज को मैं अच्छी तरह से धीमी आंच में पकाऊंगी जब तक कि वो हल्का लाल ना हो जाए। और इधर मैंने दूसरी कढ़ाई गर्म होने के लिए दे दी है। इसमें जो मैंने पनीर बॉईल किया था उसी पनीर को मैं अब इसमें फ्राई करूँगी, मसा फ्राई करूँगी।
इसे मैंने रिफाइन का तेल लिया है। आप लोग सरसों का भी तेल यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ रिफाइन का तेल लिया है। देखिए मैं यहाँ पनीर को फ्राई कर रही हूँ। फ्राई करने के बाद में मैं उसी गर्म पानी में डाल दूँगी ताकि मेरा पनीर सॉफ्ट बना रहेगा। और इधर मैं पनीर मसाला रेडी कर रही हूँ। मैंने यहाँ प्याज में नमक और मसाला डाल दी है। इसको मैं अच्छी तरह से 10 मिनट तक पकाऊँगी एकदम धीमी आंच में। और इधर देखिए गाइस, मेरा मतलब पनीर फ्राई हो चुका है। मैंने गैस चूल्हा ऑफ कर दिया है। अब देखो मैं ये सारा निकाल के उसी गर्म पानी में डाल रही हूँ। गर्म पानी में डालने से पनीर सॉफ्ट बना रहता है, वो हार्ड नहीं होता है, एकदम पूरा सॉफ्ट सॉफ्ट रहता है, खाने में भी अच्छा लगता है। और इधर मेरा पनीर मसाला बन रहा है, मैंने हल्दी भी डाल दी। अब थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसको अच्छी से पकाऊंगी। एकदम धीमी आंच में पकाना है गाइस, नहीं तो फिर इसमें मसाला का स्मेल आने लगेगा, जिससे मतलब कि पनीर अच्छा नहीं लगेगा खाने में। देखिए मैंने मेरा मसाला रेडी हो चुका है, एकदम लाल हो चुका है, पूरा पक के एकदम रेडी हो चुका है, पूरी तरह से एकदम मेरा मसाला तैयार है। आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है मसाला। मसाला का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। और ये देखिए मेरा पनीर, मैं इसमें पनीर सब डाल दे रही हूँ। इसमें मसाला से पूरी तरह से इसको मिला लूँगी और इस मसाला में डालने के बाद इसको मैं पाँच से दस मिनट अच्छी तरह से पकाऊंगी। देखिए इसमें भी कलर आने लगा हल्का हल्का सा। अच्छी तरह से नहीं पकाने से गाइस लगता है मसाला एक तरफ है, पनीर एक तरफ है, खाने में टेस्ट नहीं आता है। मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल डाल के इसको पका रही हूँ धीमी धीमी आंच में। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। धीमे धीमी आंच में पकाऊंगी। गाइस जिन्होंने जी मतलब मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरे बनाने की रेसिपी कैसी लग रही है आपको प्लीज़ कमेंट में बताइए। पसंद आए तो लाइक कीजिए। गाइस मैंने पनीर मसाला बनाने के लिए एवरेस्ट का शाही एवरेस्ट का शाही पनीर मसाला लिया है। गाइस इसका मतलब बहुत ही अच्छा लगता है, इसका स्मेल ही बहुत अच्छा है। इसके इसको ज़्यादा नहीं डालना है, हल्का सा आधा चम्मच ऐसा डालिएगा, नहीं तो फिर ज़्यादा ज़्यादा डालने से स्मेल आने लगता है, जिससे खाने में अच्छा नहीं लगता है। पनीर मसाला आप लोग जब भी बनाइए ये मसाला ज़रूर यूज कीजिए, इसमें स्वाद बढ़ जाता है। तो प्लीज़ गाइस आप लोग कमेंट कर दीजिएगा मेरा ये रेसिपी आप लोग को कैसा लगा। देखिए गाइस मेरा पनीर मसाला बन के रेडी हो चुका है। अब मैं देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। आप लोग इसमें धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। गाइस मैंने नहीं डाला है, आप लोग डाल सकते हैं।
और देखिए गाइस, मेरा पनीर मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप लोग इसे चावल या रोटी दोनों के साथ खा सकते हैं। और प्लीज़ गाइस कमेंट में बताइए मेरा रेसिपी पसंद आया तो लाइक कीजिए। ओके गाइस, बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में।